मेरी किचिन में आपका स्वागत है कैसे आप सब लोग आए होप आप सभी लोग अच्छे हैं चलिए स्टार्ट करते हैं अच्छी वीडियो तो गैस आज मैं मैं बनाने वाली हूं पेठे के लड़ू जो कि बहुत ही ज्यादा डिलीशिस होते हैं और ज्यादा मीठे भी नही जाए क्योंकि मैंने इसमें जो इंग्रीडिंस लिये हैं वह आप देख सकते हैं मैंने लिया है पेठा मैंने आधा किलो पेठा लिया है और मैंने लिया है फोकोनट पाउडर और मैंने थोड़े सी लिये काजू जो की ब्रत में भी हम खा सकते हैं चलिए आज की जो डिश है बनाना चले बनाना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं यह कद्दूकस में यह जो पेठा लिया है इसको ग्रेट करो आपने देखा होगा कि बजार में भी ग्रेट किये हुए पेठी के लड़ू मिलते हैं इस तरह से गिसने है चलिए सारे पेठा लिया इसको ग्रेट कर लेते हैं यह देखे फ्रेंट्स मैं इसको ग्रेट कापुनट पाउडर जो लिया था उसको इसमे एड कर लेगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेगे चलिए यह देखें कोकोनिट पाइट उसे क्या होगा कि इससे तो एक तो बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इसमें और जो हमारे इसमें पेठे ने जो पानी सा छोड़ा है उससे बहुत ही अच्छा इसे एब्सॉर्फ कर लेगा चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना अगर आप चाहें तो आप इने कलर्फुल भी बना सकते हैं अगर आप चाहें तो इसमें यलो कलर और रैट कलर एड़ कर सकते हैं जैसे भी आप मन करें आप वैसे बना सकते हैं इने कलर डाल के मैं इसमें कलर नहीं डाल रही हूं लेकिन अगर आपको चाहें कलर फुल तो बहुत ही ज्यादा टेस्टी भी लगते हैं खाने में आप इस तरह से बनाईए बहुत जल्दी बन जाते हैं यह देखी फ्रेंड्स मिक्स हो गया हमारा यह बैटर देखें बन करके रेडी है चलिए अभी हम मीन से लट्डू बनाते हैं हुआ है यह धगी फ्रेंड्स छोड़ा फौरा बारा लेकर अब हम इनके लड्डू बना लनेंगे इस तरह से ख़कर 가운데 और अब हम क्या करेंगे खोड़ा-सा कोड़र पाउडर लेकर इलगी प्लेट में लेगें इस तरह से हम इंको गानिश कर लेगें कुछ के अलग प्लेट में ले लेगे और इस तरह से हम इनको गानिश कर लेगे इस ते अधिक जो देखे प्रेंट्स बनकर के तयार हैं हमारे पेठे के लड़ू और देखने में कितने डिलीशियस लग रहे हैं कि आपको इने कभी भी खा सकते हैं जब भी आपका मीठा माँ काने का आप इंस्टेंट इने बनाइए बहुत जल्जी से बन जाते हैं ज्यादा टाइम भी नहीं लगता और खाने में बहुत ही ज्यादा स्वाद लगते हैं तो चलिए फ्रेंड्स अकर आपको मेरी ये रैसिपी अच्छी लगी होते से जरूर लाइक करिए मेरी चैनल को सुस्क्र